ये बुद्धिमत्ता आपके लिए काम करती है या आपके खिलाफ काम करती है, ये चीज आपके जीवन की प्रकृती को तै करेगी. मैं आपको एक सरल प्रक्रिया सिखा सकता हूँ, बस उसे कीजिए, जीवन नाटकी रूप से बदल जाएगा. एक ऐसी बुद्धिमत्ता, जिसे आपने कभी सोचा नहीं था कि संभव है, वो आपकी होगी. आधुनिक विज्ञान आज ये मानता है कि आकाशिय बुद्धिमत्ता जैसी कोई चीज होती है, यानि अंतरिक्ष या खाली स्थान में एक तरह की बुद्धिमत्ता है. ये बुद्धिमत्ता आपके लिए काम करती है या आपके खिलाफ काम करती है, ये चीज आपके जीवन की प्रकृती तै करेगी. आप एक धन्य प्राणी होंगे या बाकी जीवन भर मुश्किलों से लड़ते रहेंगे. ये बस इस पर निर्भर करता है, कि ये आकाशिय बुद्धिमत्ता आपके साथ कैसा बरताव करती है. बिना किसी कारण के लोग जीवन में परिशान रहते हैं, है न? बिना किसी कारण के कुछ लोगों का पूरा जीवन धन्य लगता है. ये बेवजा नहीं है. इसकी वजा है कि आप या तो सचेतन रूप से या फिरन जाने में इस विशाल बुद्धिमत्ता का सहियोग प्राप्त करने में सक्षम हैं. जब मैं आकाशिय या अंतरिक्ष या पाच्वा तत्व कहता हूँ, तो इसे पाच्वा तत्व कहना ठीक नहीं है, क्योंकि यही सबसे एहम तत्व है. बाकी दूसरे चार बस उसके उपर काम करते हैं. मूल तत्व, आकाश यह अंतरिक्ष है इसी पर दूसरे चार काम करते हैं हम यहाँ एक गोल ग्रह पर बैठे हैं और यह घूम रहा है पृत्वी का घूमना, सौर मंडल, हर चीज मैं चाहता हूँ कि आप यह जान ले कि आकाश ने हर चीज को अपने स्थान पर थाम रखा है आप अपने स्थान पर अपने आप नहीं बैठे हैं इसलिए नहीं कि आपके पास बैठने के लिए नितम्ब हैं आप अपनी जगा पर सिर्फ इसलिए बैठे हैं क्योंकि आकाश ने आपको थाम रखा है आपको लगता है कि ये नितंब की वज़े से है आपके नितंब से नहीं आकाश ने आपको थाम रखा है आकाश ने पृत्वी को अपनी जगाह पर थाम रखा है ये आकाश है जिसने सौर मंडल को थाम रखा है यह आकाश है जिसने इस आकाश गंगा को थाम रखा है आकाश ने ही पूरे ब्रह्माण्ट को थाम रखा है और कोई तार नहीं बंधा है बस यूँ ही बस ऐसे ही थाम कर रखा है अब यह आकाश अगर आप जानते हैं कि इसका सहयोग कैसे लें अगर आप जानते हैं कि अपने जीवन में आकाश का सहयोग कैसे प्राप्त करना है तो आपका जीवन धन्य होगा मैं आपको एक सरल प्रक्रिया सिखा सकता हूँ जो वैसे भी हमेशा आप में से आधे लोग नहीं करेंगे आप बस इतना कीजिए सूर्योदय के बाद सूरज के 30 डिगरी का कोण पार करने के पहले 30 डिगरी का मतलब इतना 30 डिगरी के कोण को पार करने से पहले आकाश की और देखें और आपको आज थामने के लिए नमन करें जब ये 30 डिगरी को पार कर जाता है दिन के दौरान किसी भी समय उपर देखें और फिर से नमन करें सूर्यास्त के बाद एक बार फिर उपर देखें और नमन करें उपर किसी भगवान को नहीं बस आकाश को आपको आज थामने के लिए बस ऐसा कीजिए जीवन नाटकी धंग से बदल जाएगा क्या आपने गौर किया है कि तिंडुलकर भी उपर देखते हैं और क्या आपने देखा है कि सिर्फ वे ही नहीं प्राचीन काल से जब इनसान ने युद्ध जीते या महान सफलता के खशनों में क्योंकि अंजाने में एक एहसास होता है ठीक है उनमें से कुछ लोग उपर वाले को देख रहे होंगे पर उनमें से ज्यादा तर जो लोग चोटी पर चड़ने में सफल हुए माउंट एवरिस्ट पर तो ये स्वाभाविक रूप से होगा क्या आपने ये देखा है? चाहे वो भावस्पंदना या साम्यमा जब आपने अनुभव के शिखर को छुआ तब क्या आपने गौर किया कि आपका शरीर आभार से भर जाता है? शरीर भी आपकी जागरुकता के बिना ऐसे हो जाता है क्योंकि कही न कहीं एक समझ है एक बुद्धिमत्ता मौजूद है जो ये पहचानती है आप इसे सचेतन होकर दिन में तीन बार करें अगर आपको इससे सहयोग मिलता है तो जीवन जादूई तरीके से चलेगा एक ऐसी बुद्धिमत्ता जिसे आपने कभी सोचा नहीं था कि संभव है वो आपकी होगी क्योंकि एक बुद्धिमत्ता जो आपकी समझ से परे है अभी यहीं पर काम कर रही है क्या ये नहीं कर रही है ये वो बुद्धिमत्ता है जो ब्रमान को थामे हुए है ये वो बुद्धिमत्ता है जो शृष्टी का गर्भ है उस बुद्धिमत्ता के गर्भ में सारी शृष्टी घटित हो रही है और इसे आपके लिए नकारा नहीं गया है उस तक पहुँच रोकी नहीं गई है बात सिर्फ ये है कि आपने अभी उस ओर देखा ही नहीं बात सिर्फ इतनी है कि आप अपनी छोटी सी दुनिया में इतने तलीन है आपका शरीर, आपके विचार, आपकी भावना, आपकी हार्मोन ने आपको इतना उलजहा दिया है कि उपर देखना कभी नहीं होता आप परे की किसी चीज पर कभी ध्यान नहीं देते, क्योंकि ये छोटी-छोटी चीजें आप पर हावी हो गई हैं इसी को हम माया कहते हैं यही माया है ऐसा नहीं है कि अस्तित्व मौजूद नहीं है, वो माया नहीं है बात सिर्फ इतनी है कि ये माया है जब कुछ इतना जबरदस्त और शांदार और विशाल घटित हो रहा है तो ये छोटी चीजें आपको व्यस्त रखे हुए हैं और वे आपको ऐसा महसूस कराई हैं जैसे वे बाकी सब चीजों से ज्यादा असली हैं इस सब का होना ब्रह्मांड में आज तमामू शांदार चीजें हो रही हैं बिल्कुल चमतकारी और शांदार ढंग से लेकिन विचार का एक छोटा सा कीड़ा आपके सिर में घूम रहा है और आपको व्यस्त रखता है आया नहीं यही माया है क्या आप समझे